नमस्कार, मैं हूं आपके साथ रोहित। टी ट्वेंटी विश्व कप में कमजोर मानी जाने वाली दो टीमों की आपस में भिड़ंत हुई, मतलब स्कॉटलैंड और नामीबिया आमने सामने थे। इस मैच में बेहद ही कम स्कोर बना, लेकिन मैच रोमांचक हुआ या यूं कहें बेहद ही दिलचस्प मुकाबला देखने को मिला। दरअसल स्कॉटलैंड ने पहले बल्लेबाजी की और मात्र 20 ओवर में 109 रन बनाए। 110 रन का लक्ष्य का पीछा करते हुए नामीबिया ने 4 विकेट से जीत दर्ज कर ली। स्कॉटलैंड की तरफ से आज जो बल्लेबाजी हुई है उसमें एम क्रॉस ने 19 रनों की पारी खेली। इसके अलावा लीस्क ने बेहद ही ताबड़तोड़ 27 गेंदों में 44 रनों की पारी खेली। वहीं क्रिस ग्रिप्स ने 25 रन का योगदान अपनी टीम के लिए दिया है। इसके अलावा अगर गेंदबाजी में स्कॉटलैंड की तरफ से ही बात की जाए तो उनकी तरफ से लीस्क ने ही 2 विकेट चटकाए हैं और व्हील ने बेहतरीन गेंदबाजी करके 4 ओवर में 14 रन देकर 1 विकेट लिया है। वहीं नामीबिया के पहले अगर गेंदबाजों की बात करें तो नामीबिया के गेंदबाजों ने बेहद ही शानदार गेंदबाजी की और स्कॉटलैंड को छोटे से स्कोर पर रोक दिया। नामीबिया के गेंदबाजों में Ruben Trumpelmann ने बेहद ही दमदार प्रदर्शन किया और विश्व रिकॉर्ड कायम करते हुए उन्होंने आज 3 विकेट लिए और पहले ही ओवर में उन्होंने ये तीनों विकेट चटकाए और दुनिया के ऐसे पहले गेंदबाज बन गए जिन्होंने विश्व कप में पहले ओवर में 3 विकेट लिए हैं। इसके अलावा जैन फ्रैंकलिन्स ने भी 2 विकेट लिया और अपनी टीम के शानदार योगदान दिया है। इसी की वजह से स्कॉटलैंड की टीम बड़ा स्कोर नहीं बना सकी। अब 110 रन के लक्ष्य का पीछा करने उतरी नामीबिया की टीम की तरफ से क्रेग विलियम्स ने शुरुआत में 23 रनों की पारी खेली, ओपनिंग करने आए थे। इसके अलावा वान लिंगा ने 18 रनों का योगदान दिया, उन्होंने भी एक अच्छी पारी खेली और छोटे से लक्ष्य का पीछा करते हुए ये पारी बेहद ही महत्वपूर्ण थी। वहीं पर जे जे Smith ने ताबड़तोड़ अंदाज में 23 गेंदों पर 32 रन बनाए, 2 चौके और 2 छक्के लगाए, not out रहे और अपनी टीम को उन्होंने आखिर तक आ, साथ खड़े रहे और जीत दिलाया और दमदार तरीके से नामीबिया को अब उम्मीदें दी है कि वो अगले दौर के लिए जब आगे टीम के लिए भिड़ें तो ऐसा ही प्रदर्शन करें और टीम जीतकर आगे चरण में पहुंच पाए। फिलहाल जिस तरीके से आज पूरा मुकाबला हुआ, ट्रम्पलमैन का रिकॉर्ड बना, लीस्क की ताबड़तोड़ बल्लेबाजी देखने को मिली, जे जे Smith ने बेहतरीन प्रदर्शन किया, उसके बाद ये मैच बेहद ही रोमांचक और दमदार देखने को मिला। फिलहाल 19.1 ओवर में ये मैच खत्म हुआ, जब चेस करने वाली टीम नामीबिया बल्लेबाजी कर रही थी, जिसकी वजह से ये मैच थोड़ा सा रोमांचक हुआ था। फिलहाल नामीबिया ने स्कॉटलैंड को हरा दिया है और आज के मैच का पूरा विश्लेषण यही रहा। फिलहाल आपको क्या लगता है नामीबिया स्कॉटलैंड के बीच का सबसे बेहद दिलचस्प नज़ारा मैच में आपको क्या लगा, कमेंट करके हमें जरूर बताएं।